जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग visesh infotechnics यानी कि mps infotech limited company पर बात करेंगे। देखिए, इसमें अभी अपर सर्किट लगा है, तो वो लोग जो काफ़ी पहले से शेयर करके बाई करके फंसे हुए थे वो यह जानना चाहते हैं कि क्या अब उन्हें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या अभी इसमें ठहरना चाहिए। बेसिकली होता क्या है कि स्टॉक मार्केट में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जो जब लोअर सर्किट लगता है तो उनको लगता है कंपनी खराब है, बेच कर निकल जाना चाहिए, और दूसरा वो लोग होते हैं जो जब अपर सर्किट लगता है तो खरीदने के लिए बेचैन हो जाते हैं, उनको ऐसा लगने लगता है कि अब कंपनी ठीक है, इसको बाई कर लेना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं इसके बारे में हर एक चीज़ का जवाब दूंगा और साथ में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट और न्यूज़ निकल कर सामने आ रहे हैं जिसके बारे में भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, ये जो visesh infotech लिमिटेड कंपनी है, आपको पता है कि ये आईटी सेक्टर से बिलोंग करता है और आईटी सेक्टर में भी बेसिकली दो तीन सेगमेंट में जुड़ा हुआ है। इसके बारे में पहले वीडियो में भी कई बार बताया हूँ। और अभी आपको पता है कि रिन्यूएबल एनर्जी में भी यह सेक्टर का, रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में भी कंपनी कदम रखने जा रही है। अब समझिए, इसका जो मार्केट कैप है चार सौ इकतालीस करोड़ रुपया है। देखिए, अलग अलग वेबसाइट पर मार्केट कैप में थोड़ा बहुत अलग अलग अंतर मिल सकता है, इसलिए आप इसको एकदम गहराई से मत लीजिएगा। हो सकता है किसी दूसरे वेबसाइट पर साढ़े चार सौ करोड़ या, या किसी दूसरे वेबसाइट पर चार सौ इकतालीस करोड़ से भी कम हो, इसलिए इसको ज़्यादा सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, लेकिन ओवरऑल कहें तो साढ़े चार सौ करोड़ के आसपास की यह कंपनी है। शेयर प्राइस है एक रुपया बीस पैसा और देखिए अभी अप ट्रेंड ग्राफ में, क्योंकि आपको पता है इसमें अभी अपर सर्किट लगा है लगभग पाँच परसेंट का, तो शेयर प्राइस अब अपर सर्किट में ऊपर ही जाता है। अब समझिए, जब अपर सर्किट लगा है तो मैंने आपको बताया कि स्टॉक मार्केट में दो तरह के लोग होते हैं। तो इसमें देखिए तीस लाख लोग एएमओ ऑर्डर में इसको डाले हुए हैं इस कंपनी के शेयर्स को बाई करने के लिए। अब इस तीस लाख लोग को ऐसा लगता है कि इसमें अपर सर्किट लगा है तो यह कंपनी ठीक है, इसका मतलब शेयर प्राइस ऊपर जाएगा और इनको आमदनी हो जाएगा। जबकि ऐसा नहीं है। आप जब कंपनी में एंट्री लेते हैं उसी समय सोच लीजिए कंपनी कैसी है और आप कितना समय तक के लिए इसमें बने रहना चाहते हैं। ये अपर सर्किट और लोअर सर्किट तो समय समय पर लगते रहता है, इससे डरना घबराना या खुश होना नहीं चाहिए। अब समझिए, ये हाई लगा चुका है एक रुपया सत्तर पैसा का और ये हाई लगाया था इकतीस जनवरी को, यानी कि इसी साल, और इसके बाद से शेयर प्राइस नीचे जाने लगा। हालांकि बीच में ऊपर चढ़ा फिर उतरा फिर चढ़ा फिर उतरा, लेकिन ओवरऑल अब अपर सर्किट लगा है तो ऐसा लग रहा है कि इस बार जो अब एक रुपया बीस पैसा इस कंपनी का शेयर प्राइस है अपने हाई तक पहुंच जाएगा। समझिए, इसका जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है एक रुपया तीस पैसा और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल है एक रुपया पैंतालीस पैसा। अगर मान लीजिए एक ही अपर सर्किट में दूसरे रेजिस्टेंस लेवल तक पहुंच जाता है तो बहुत संभावना है कि आराम से एक रुपया सत्तर पैसा तक पहुंच सकता है। हालांकि क्या होगा स्टॉक मार्केट में कुछ फिक्स नहीं होता है तो देखना पड़ेगा। लेकिन अगर मैं ये कह रहा हूँ कि अगर अपने दूसरे रेजिस्टेंस लेवल के आसपास तक इस कंपनी का शेयर प्राइस पहुंचता है तो जो लोग बहुत इसमें जरूरत का रुपये लगा दिए थे, फंसे हुए थे, रो रहे थे कि हमको इसमें कैसे भी बाहर निकलना है, नुकसान हो रहा है, वो अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा और अपना रोना बंद कर लीजिएगा। आप बात समझ गए। प्रॉफिट बुक करने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखिए, एक तो इसका फंडामेंटल और दूसरा जो अपडेट निकल कर सामने आया, बेसिकली दो प्रमुख कारण है। पहले एक एक करके समझते हैं। फंडामेंटल की बात करते हैं सबसे पहले। देखिए फंडामेंटल में देखिए दिसंबर तिमाही की जो इसके नतीजा है तो उसमें कंपनी का रेवेन्यू थोड़ा सा कम हो गया था। क्वार्टर टू में तेरह लाख का इसका रेवेन्यू हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में कम होकर दस लाख का रह गया।
प्रॉफिट देखिए क्वार्टर टू में भी लॉस में था और क्वार्टर थ्री में भी लॉस में ही है। हालांकि लॉस थोड़ा सा कम हुआ है लेकिन ओवरऑल अभी भी लॉस में है। असेट्स कंपनी का बढ़ा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट कम हुआ है। यहाँ समझेंगे कंपनी के पास कर्जा है पच्चीस करोड़ पंद्रह लाख का कंपनी के ऊपर कर्ज है और कर्ज धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। यह देखिए पेनी स्टॉक के लिए कर्जा चिंता की बात होती है, इसमें कोई शक नहीं है। और दूसरा कंपनी का R O E R O C दोनों निगेटिव में है। इसके अलावा इसके ऊपर कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं उनके उन्होंने अपने शेयर्स को गिरवी रखा हुआ है, हाई प्लीजिंग, लगभग फोर्टी सिक्स परसेंट का प्लीजिंग है इनके प्रमोटर्स के ऊपर। तो ये फंडामेंटल कुछ बहुत अच्छा नहीं और ना ही आने वाले समय में फंडामेंटल कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हुए दिख रहा है। इसका कारण है, आप समझिए, ओमका नाम का जो आपने सुना होगा इस कंपनी का प्रमोटर्स ग्रुप का ये कंपनी है, इसका हिस्सा है। समझिए ओमका के पास इस कंपनी के 9.31 प्रतिशत की हिस्सेदारी थी जिसको इस ओमका ने सेल कर दिया है, अर्थात प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी घटाई है, अगर आसान भाषा में कहें तो। समझिए ओवरऑल प्रमोटर्स के पास इस कंपनी में बीस पॉइंट तीन नौ प्रतिशत की हिस्सेदारी थी अभी तक, जब तक यह ओमका ने अपना हिस्सेदारी नहीं बेचा था। लेकिन बीस पॉइंट तीन नौ प्रतिशत जो प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी थी उसमें से जो ओमका ने अपना हिस्सेदारी बेच दिया है, तो उसके बाद ओवरऑल प्रमोटर्स के पास इस कंपनी में 11.08 प्रतिशत की हिस्सेदारी बची है, जिसको जो नया नेक्स्ट मंथ में अपडेट आएगा शेयर होल्डर पैटर्न का, उसमें आप देखेंगे तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी ये ग्यारह पॉइंट जीरो आठ प्रतिशत के आसपास रहेगी। तो इसका क्या असर पड़ता है, ये जब प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी बेचते हैं या घटाते हैं तो ये एक प्रकार से निगेटिव न्यूज़ की तरह होता है, बाजार में इसका माहौल निगेटिव में लिया जाता है। इसका असर क्वार्टर फोर के रिजल्ट जो आने वाला है उसके ऊपर भी पड़ेगा। तो ओवरऑल ये एक निगेटिव साइन है। दूसरा आपने फंडामेंटल देखा, फंडामेंटल भी कोई ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। तीसरा अच्छी बात यह है कि इसने यह जो कंपनी है इसने टारगेट दिया है कि जुलाई दो हज़ार बाईस तक ये एकदम डेब्ट फ्री हो जाएगा। इन लोगों का कहना है कंपनी पर जो पच्चीस करोड़ पंद्रह लाख का कर्ज है वो इसी साल के जुलाई तक कम कर लेंगे या एकदम जीरो कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा एक पॉजिटिव साइन की तरह है। लेकिन अगर ओवरऑल बात करें तो कंपनी में निगेटिव पॉइंट जाता है और सिर्फ एक कर्जा कम कर लेने से कंपनी के शेयर प्राइस में उछाल आ जाएगा या कंपनी आने वाले समय में मल्टीबैगर स्टॉक बन जाएगी, ऐसा कहना गलत है। इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी भी बढ़ना चाहिए। एक तो पेनी स्टॉक में इंस्टीट्यूशन की हिस्सेदारी वैसे भी नहीं होती है। इंस्टीट्यूशन अगर किसी कंपनी में होते हैं तो जब शेयर प्राइस गिरता है या थोड़ा फंडामेंटल खराब भी होता है तो वो संभाल लेते हैं, लेकिन पेनी स्टॉक में ऐसा होता नहीं है, इस कंपनी में भी ऐसा नहीं है। इसलिए अगर सिर्फ कर्जा कम होता है और इसके बदौलत आने वाले समय में कंपनी मल्टीबैगर बन जाएगी, ऐसा कहना गलत है। तो आपके पास दोनों विकल्प खुला हुआ है, एक तो पॉजिटिव साइन है वो भी मैंने आपको बता दिया और जो निगेटिव साइन है वो भी मैंने आपको बता दिया। अब आप अपने विवेक के अनुसार इसमें बने रहना चाहते हैं तो बने रह सकते हैं, या निकलना चाहते हैं तो अभी भी मैंने बताया अपर सर्किट लगाया, प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। सब प्रकार का रास्ता मैंने आपको बता दिया, जो आपको ठीक लगे बेशक कीजिएगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।